नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। पांच साल पहले जब GST लागू हुई थी तब कहा गया था कि इससे भारत की जीडीपी में एक या दो प्रतिशत की बढ़ोतरी हो जाएगी, राज्यों की जीडीपी में भी एक दो प्रतिशत की बढ़ोतरी हो जाएगी और महंगाई में दस प्रतिशत की कमी आ जाएगी। लेकिन अभी जो हाल है कि महंगाई बढ़ रही है और जीवन की बुनियादी चीजों पर भी GST लगा दी गई है। तो इस पूरे परिदृश्य पर बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ हैं वरिष्ठ आर्थिक पत्रकार वी श्रीधर। तो सर, आपसे पहला सवाल होगा कि अभी जो विवाद चल रहा है कि जो जीवन की बुनियादी चीजें हैं जैसे अनाज है, दूध है, उस पर भी क्या किया गया है कि GST लगा दी गई है, तो ये विवाद थोड़ा बताएंगे खोल करके क्या है।
अब इसको समझने के लिए हमको थोड़ा एक पर्सपेक्टिव लेना पड़ेगा जो जो पांच साल में जो हुआ है GST के साथ, और खास करके पैंडेमिक के बाद जो राज्यों पे जो दबाव पड़ा है उसका उसको इस चीज को अगर ध्यान में नहीं रखें तो केवल ये रेट के बारे में बात करेंगे तो कोई फायदा नहीं है इस पे।
हम्म।
तो क्या हुआ है कि अभी इतना दबाव आ चुका है गवर्नमेंट पे कि वो किसी सेंटर माने जो केंद्र सरकार है वो बड़े पूंजीपतियों पे तो छूट देती आई है और कोई रेवेन्यू मोबिलाइज करने का कोई चारा नहीं रहा। अब दूध और अनाज पे लगाने का यही यही है कारण। और ये अभी और और ये पिछले दो तीन साल में जो स्लो डाउन चल रहा है, अभी economy का जो स्लो डाउन चल रहा है, जिसका आप अनएम्प्लॉयमेंट में देखते हैं और हर हर तरह की चीज में देखते हैं हम, तो ये इसके इस दबाव के कारण ही किसी तरह छटपटाते हुए किसी तरह tax बढ़ाने के चक्कर में ये किए हैं। और यही है इसका ये ये
यानी कि आप ये कह रहे हैं कि अर्थव्यवस्था लचर है और राजस्व हो नहीं पा रहा है, इसलिए आम आदमी पर बोझ ज्यादा लाद दिया गया है। और आपने एक शुरुआत में बात कही कि पांच साल के पर्सपेक्टिव से देखें, तो थोड़ा आप ये पांच साल का जो पर्सपेक्टिव है इसे आप बताएंगे, कैसे बताएंगे, इन पांच सालों में क्या कामकाज रहा है GST का?
एक चीज है कि ये GST जो जब 2017 में जब लागू हुआ, इसके पहले 20 साल तक इस पे चर्चा चली। क्यों इतना लंबा चर्चा क्यों क्यों जरूरत पड़ा इसके इसको समझने के लिए अगर जो हमारे संवैधानिक माने tax के जो संवैधानिक ढांचा है, tax के लिए जो संवैधानिक ढांचा बना गया था, उसमें सेल्स tax की अलग स्थान थी, एक एक अलग से माने स्टेट, उस पे सेंटर का हाथ नहीं लग सकता था, ये था इसी इसीलिए आप देखेंगे 2017 में जब GST लागू हुआ तो ऐसे ऐसे नहीं था ना कि कि पार्लियामेंट में एक बिल पास हुआ और GST सब जगह लागू लागू हुआ, ऐसे तो नहीं हुआ। यही कारण है क्योंकि जो सो सम, जो संवैधानिक ढांचा जो था उसमें ये स्टेट के लिए रिजर्व था, यानी कि ये बेसिक स्ट्रक्चर जिसे कहते हैं ना, basic structure of the constitution, हाँ, उसका एक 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 बहुत ही महत्वपूर्ण अंग था ये, जिस इसीलिए अभी भी हाल ही में जो सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर आया था वो फिर से यही बताया कि स्टेट का जो स्टेट का राज्य सरकार का जो है हक, यानी जो खास करके जिसे सेल्स tax जो इस पे गुड्स जिसे कहते हैं, वस्तुओं पे जो tax लगता है उस पे कोई स्टेट का सेंटर का हाथ नहीं लग सकता है। और अभी भी वो बदला नहीं है, इतने कानून बदलने के बाद भी वो, क्योंकि ये बेसिक स्ट्रक्चर बेसिक स्ट्रक्चर जो कॉन्स्टिट्यूशन का जो बेसिक स्ट्रक्चर है उसको बदला नहीं जा सकता। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यही है कि जो स्टेट के पास ये एक अलग ऐसी ही tax थी जिसके अलावा कोई और ये नहीं था, क्योंकि जो स्टेट के रेवेन्यू में देखा जाए GST के पहले भी कम से कम 60 या पैंसठ परसेंट उनके जो स्टेट के जो tax tax आते थे, राज्यों का जो tax आता था वो गुड्स पे ही आता था,
सेल्स tax पे।
तो उसको अगर आप अगर बदल रहे हैं तो उसको किसी तरह कॉम्पनसेट करने की जरूरत है ना।
हम्म। तो सर मैं आपसे ये जो आपने कहा कि वो आधारभूत ढांचा, बेसिक ढांचे का हिस्सा था, तो जो GST लागू की गई उसमें अगर आप देखें डिजाइन के तौर पर तो ऐसी क्या खामियाँ हैं जिस खामियों की वजह से ऐसी अर्थव्यवस्था की लचर हुआ है? और थोड़ा आप GST को भी बता दीजिए, क्योंकि अब भी ये बहुत लोगों को चीजें समझ में नहीं आती है कि GST काम कैसे करता है, किस तरीके से tax लिया जाता है, इसको भी थोड़ा सरल तरीके से आप बता दीजिए।
तो ऐसा था ना कि जब GST बना तो स्टेट के जो tax थे, यानी सेल्स tax हुआ, एंट्री tax हुआ, सारे tax ये GST में चला गया। लेकिन ये जो tax थे वो इनके करीब करीब साठ या पैंसठ परसेंट इनके राज्यों के रेवेन्यू में आता था, मैंने कंट्रीब्यूशन इनका इतना था। लेकिन जो सेंटर ने जो सरेंडर किया tax, वो क्या था, वो एक्साइज जो जिसे आप एक्साइज कहते हैं ना, जो पहले सेंट्रल एक्साइज होता था ना, तो सेंट्रल एक्साइज वगैरह वगैरह छोटे मोटे tax उनके वो सरेंडर किए। तो यानी कि टोटल सेंटर के जो tax थे, जो tax इन्होंने सरेंडर किया उसका केवल 20 परसेंट सरेंडर किए, लेकिन स्टेट ने पैंसठ परसेंट करीब सरेंडर किए। तो यानी कि स्टेट के जो हाथ में था जो tax, वो मेन तो GST में चला गया।
अब GST का डिज़ाइन कैसे बना? GST का डिज़ाइन ऐसी था कि ये वैल्यू एडेड टैक्स होगा। यानी हर एक स्टेज पे, हर एक स्टेज पे जो टैक्स लगेगा, जैसे कोई ये ये उदाहरण से एक कलम ही ले लीजिए। ये ये कलम जब बनता है तो इस पे अलग अलग पार्ट्स आते हैं तो अलग, जिसे जो जो बनाता है कलम, उसके लिए वो इनपुट रहता है। तो इनपुट टैक्स जो होता है तो इनपुट टैक्स क्रेडिट क्लेम कर सकते हैं। जैसे आप आप मान लीजिए कि ये दस रुपया का कलम है और आपने पाँच रुपए का इनपुट्स खरीदा तो पाँच रुपए के जो इनपुट्स पे जो टैक्स लगा था, उसको आप जब GST आप फ़ाइल करेंगे तो इसको क्लेम कर सकते हैं। तो ये था इसका सिस्टम कि ये, और जो सेंटर जो सेंटर में जो एक्साइज जो टैक्स थे, एक्साइज ड्यूटी वगैरह जो था, वो प्रोडक्शन के आधार पे था, कंजम्पशन पे नहीं। यानी ये कलम जब बनता है तो इसके मूल्य पर टैक्स लगता था, इसके मूल्य पर। लेकिन ये ये कलम पर अगर GST लगाएँगे तो इसके जो आप दुकान में जब खरीदते हैं उसके मूल्य पर लगेगा। यानी अगर इसका प्रोडक्शन कॉस्ट छह रुपया था या सात रुपया था या जो भी था, उस पर एक्साइज लगता था। तो यानी को सेंटर को जो पहले मिलता था उससे कई गुना ज़्यादा मिल रहा है अभी GST के तौर पे, क्योंकि लास्ट स्टेज कंजम्पशन पे टैक्स लग रहा है और इसका वैल्यू ज़्यादा है, तो इनपुट टैक्स क्रेडिट क्लेम कर सकते हैं। अब GST के तीन मुख्य अंग हैं, एक है सेंट्रल GST, दूसरा जिसको सीजीएसटी कहते हैं। जब आप कोई भी बिल में देखेंगे तो दो दो भाग होते हैं उसके, एक तो होता है सीजीएसटी और दूसरा होता है एसजीएसटी। और ये इसका भी जो बंटवारा हुआ है वो 50 परसेंट के तौर पे हुआ है, वो भी गलत है, क्योंकि जब जबकि राज्यों ने बहुत ही ज़्यादा अपने रेवेन्यू को सेक्रीफाइस किए हैं और इसको इक्वली आप स्प्लिट कर रहे हैं, तो बिल्कुल मैंने घाटा तो घाटा ही होना ही है इनका राज्य का। तो ये है इसका डिज़ाइन और इसी के कारण राज्यों पर दबाव पड़ रहा है। और अब अब ये खास करके आप जो जितने भी मेन एक्सपेंडिचर होता है स्टेट गवर्नमेंट का, जैसे शिक्षा हुआ या स्वास्थ्य हुआ, रोड बनाने का हुआ या फिर मैंने पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन का हुआ, सारे चीज़ तो स्टेट गवर्नमेंट करते हैं खर्च। यानी कि साठ परसेंट के करीब उनके टोटल अगर देखा जाए, मैंने रफ एस्टिमेट बता रहे हैं कि साठ परसेंट अगर एक्सपेंडिचर पे राज्यों का खर्च होता है, लेकिन उनके पास रेवेन्यू का ये केवल तीस या पैंतीस या चालीस परसेंट है।
तो इसीलिए दबाव हो रहा है, GST राज्यों पर दबाव ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। और इसीलिए, इसी के कारण ये ये केंद्र सरकार को मालूम था जब GST बना था, इसीलिए कॉम्पेंसेटरी मैकेनिज्म बना था। अब वो भी खत्म हो गया, जून तीस तारीख के बाद वो खत्म हो गया।
हम्म। हाँ, ये, ये जो बात है, आपने स्टेट को कहा कि ऐसा डिजाइन है कि स्टेट को घाटा हो रहा है, तो ये जो स्टेट को घाटा हो रहा है, थोड़ा आप ये बताएँगे कि पांच सालों में स्टेट को जो घाटा हुआ है वो तो आप कह रहे हैं कि घाटा होता है, लेकिन जब जो मीडिया में खबरें सुनते हैं, जो देख रहे हैं कि इतना GST मिला, इतना GST मिला, ये विरोधाभास क्या है?
देखिए, कोई भी जिसको अर्थव्यवस्था की एनालिसिस में कोई भी फिगर होता है ना, जो उसको एब्सोल्यूट नंबर में बताना बिल्कुल गलत है, क्योंकि जैसे आप हर महीने हर महीने एक तारीख को आपको पिछले महीने का GST का फिगर्स आ जाता है।
हम्म।
आप मीडिया में देखेंगे तो आपको देखेंगे कि आप देखेंगे कि हर महीने record GST collection, record GST collection ये कहते हैं।
बिल्कुल।
लेकिन पिछले साल ये नंबर में बताते हैं, इस महीने एक 1.4 लाख करोड़ हो गया है, रिकॉर्ड हो गया। अब आप उस उसको आप पिछले साल के से तो तुलना नहीं कर सकते हैं, क्योंकि जो पिछले साल का जो एक लाख करोड़ था और अब का जो एक लाख करोड़ है, सभी जानते हैं किस तरह से ये इन्फ्लेशन का ये चल रहा है। और <laughs> इसमें आज का ए वन पॉइंट फोर लाख करोड़ का वैल्यू और एक लाख करोड़ का वैल्यू का कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो इसलिए इसको इस तरह से देखना गलत है। कैसे देखना चाहिए आपको, economy के साइज के तुलना में देखना चाहिए कि क्या है ये। अब उसमें देखेंगे तो, तो कोई बड़ा भी हुआ ही नहीं है।
हम्म।
जैसे GST के GST के शुरुआत में जो था वो तकरीबन छह परसेंट था, माने टोटल GST का GST आउट ऑफ जीडीपी करीबन छह परसेंट था, अभी भी वही है।
हम्म। जीडीपी के। हम्म। हम्म।
कहाँ बढ़ा है? आप तो कह रहे थे कि कि माने one point one to two percent बढ़ जाएगा, बल्कि आप देखेंगे तो जैसे कि अब कर्नाटका जहां पे मैं हूं, 2013 में स्टेट के जो GST होता है, जिसको S G S state gross domestic product कहते हैं, उसके तुलना में करीब टेन पॉइंट सिक्स परसेंट था 2013 में, और वो घट के अभी छह परसेंट हो गया।
हम्म।
महाराष्ट्र में, तमिलनाडु में, गुजरात में, सभी सभी राज्यों में ये हुआ है।
ये जबकि औद्योगिक राज्य हैं।
तो हाँ,
हम्म।
तो इसमें तो जो बढ़ने का जो बात हुआ था उस टाइम, वो तो हुआ नहीं है।
हम्म।
और इन्फ्लेशन पे तो आपको, आप तो देख ही रहे हैं, मज़ाक हो रहा है ये तो।
<laughs> अब एक बार आती है कि इनपुट क्रेडिट के बारे में आपने बताया, लेकिन यह भी कहा जाता है कि इनपुट क्रेडिट में भ्रष्टाचार भी है, और दूसरा बात यह कि इनपुट क्रेडिट का फायदा बड़े उद्योग को हो रहा है, छोटे उद्योगों को नहीं हो रहा है, और छोटे उद्योगों पर इसका नुकसान बहुत ज्यादा है। इसे थोड़ा समझाइए।
जैसे ना आप, मैं कहता हूँ कि जो GST के कारण क्या हुआ है, दो तरह से सेंट्रलाइजेशन हुआ है। एक तो मैंने बताया कि राज्यों और केंद्र सरकार में जो ये हुआ है, ज़्यादा से ज़्यादा पावर अभी केंद्र के हाथ में है। वो एक तरह का सेंट्रलाइजेशन हुआ।
हम्म।
और दूसरी तरह का एक सेंट्रलाइजेशन है जो मीडिया में बिल्कुल बताया नहीं जाता है। आप देखते, आप देखेंगे क्यों, क्योंकि ये केवल टैक्स रेट के कारण ये नहीं हो रहा है। बहुत बहुत छोटे उद्योग जो हैं वो बहुत ही बने इससे परेशान हैं।
हम्म।
क्यों है ये? ये केवल टैक्स रेट के कारण नहीं है। जैसे आप टेक्सटाइल लीजिए, पाँच परसेंट है टैक्स। क्या आप समझते हैं कि पाँच परसेंट टैक्स के कारण इनका प्रॉब्लम हो रहा है? नहीं। ये प्रॉब्लम क्या है कि ये जो नया टैक्स है वो समझना इतना आसान नहीं है। आपको हर एक छोटे, एकदम छोटे से छोटे उद्योग भी एक ऑडिटर को रखना है। पहले क्या होता था, साल में एक बार ऑडिटर को देखते थे आप। अब अब हर महीने आपको फ़ाइल करना है।
हम्म।
अब बिना ऑडिटर का आप काम नहीं चला सकते हैं। आपको सिस्टम चाहिए, कंप्यूटर चाहिए, मेंटेन करने का आदमी चाहिए, स्टाफ चाहिए। इस तो खर्च हुआ ना।
हम्म।
और इनपुट टैक्स के क्रेडिट में क्या होता है कि जैसे कि GST का डिज़ाइन ऐसा है कि इनपुट टैक्स क्रेडिट आप क्लेम कर सकते हैं जब आप रजिस्टर हो। यानी बहुत छोटे उद्योग जो हैं वो रजिस्टर नहीं हो सकते हैं। वो उनका उसमें GST में जो कानून में जो ये है स्कोप ये भी है कि अगर इतने टर्नओवर होगा उससे कम अगर होंगे तो आप GST रजिस्टर करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन उसका घाटा क्या होता है, आप इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं क्लेम कर सकते हैं।
हम्म।
आप समझ लीजिए, एक मैं उदाहरण लेता हूँ, जैसे आप जैसे आप समझ लीजिए हिंदुस्तान लीवर, हिंदुस्तान यूनिलीवर जो है कंपनी, बड़ी बड़ी कंपनी है, बड़े फ़ूड प्रोसेसिंग वगैरह बहुत करते हैं, या आईटीसी ले लीजिए।
हाँ, उदाहरण।
इनका क्या है, इनका इंटीग्रेटेड प्रोडक्शन है।
उनका सप्लायर होता है जिससे वो इनपुट टैक्स क्रेडिट क्लेम कर सकता है। अब जैसे कोई भी, जैसे आप आटा का ही ले लीजिए ना उदाहरण। अब एक छोटा जो कारखाना चला रहा होगा, वो इंटीग्रेटेड नहीं है, वो अकेला प्रोडक्शन में चला है, क्योंकि वो इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं क्लेम कर सकता है। तो आप देखेंगे जो आईटीसी या हिंदुस्तान लीवर के साथ मार्केट में टक्कर ले रहा है, वो कंपीट नहीं कर सकता इसके साथ, क्योंकि उसका कॉस्ट ऑफ़ प्रोडक्शन हो गया चीपर, आपका कॉस्ट बढ़ गया है। जो जिसको हम स्टैंड अलोन यूनिट बोलते हैं ना, वो उसका नुकसान हो रहा है। इसीलिए जो देख रहे हैं ना कि छोटे उद्योग इसी कारण परेशान है, लेकिन वो समझ नहीं पा रहे हैं। वो ये केवल टैक्स रेट और टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन का विषय नहीं है ये। ये ये GST का डिज़ाइन डिज़ाइन अपने आप से ना बायस्ड है, माने उसको फेवर करता है, जो बड़े उद्योग हैं उनको फेवर करता है।
बड़े उद्योगपति।
तो ये हुआ एक एक और तरह का सेंट्रलाइजेशन।
यानी कि आप ये कह रहे हैं कि जो छोटे उद्योग होते हैं वो सप्लाई चेन उनका ठीक से नहीं होता है, वो ठीक से इंटीग्रेटेड नहीं होते हैं, इसलिए इनपुट क्रेडिट क्लेम नहीं कर पाते हैं, जबकि ये सहूलियत बड़े उद्योगों को होती है और इसलिए उनका फायदा है और डिजाइन ही इस तरीके की बनी हुई है। ये एक सेंट्रलाइजेशन। अब आपसे मैं एक अंतिम सवाल जो पूछूँगा वो ये है कि कहा जाता था शुरू में कि पांच साल जब गुजर जाएँगे तब GST के बारे में यह पता चल पाएगा कि ये ठीक है या नहीं, इसके बा-, इसके बारे में ठोस बात कही जाएगी, क्योंकि एक पूरे टैक्स प्रणाली में हम परिवर्तन कर रहे हैं। तो आपसे मैं निष्कर्ष में पूछूँ तो क्या ऐसा हो रहा है कि जो भारत का संघवाद है वो पूरी तरह से केंद्रीकरण की तरफ बढ़ रहा है और केंद्रीकरण भी ऐसा हो रहा है कि अर्थव्यवस्था लचर होती जा रही है? क्या मैं सही होऊँगा?
बिल्कुल, और ये केवल GST के साथ नहीं है, ये अब अब देखेंगे तो 2016 के बाद तीन भयंकर झटका हुए हैं। ये लगा है भारत के बने जो प्रोडक्टिव कैपेसिटी है उस पे तीन बार हमला हुआ है एक तरह से। एक तो हुआ डिमोनेटाइजेशन, और फिर आया GST, और तीसरा आया पैंडेमिक। ये तीनों में आप देखेंगे सेंट्रलाइजेशन का फोर्स बढ़ता जा रहा है, और तीनों तीनों इसमें आप देखेंगे कि इन्हीं छोटे उद्योग पे ही सबसे ज़्यादा हमला हुआ है और उन पे सबसे ज़्यादा घाटा उन्हीं को हुआ है। तो ये जो एक एक तरह से देखा जाए तो ये ये जानबूझ के ही किया जा रहा है। ये ऐसा, ये ऐसे नहीं कि ये ऐसे हो गया।
एक सवाल और बच गया था कि ये जो सेंटर को जो नुकसान होता है वो तो अपना वो डीजल पेट्रोल पर tax लगाकर पूरा कर लेते हैं, ये सहूलियत राज्यों को तो नहीं होती ना कि वो कैसे अपना घाटा पूरा करें, अपना घाटा पूरा करें।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि जो केवल पेट्रोल डीजल नहीं, बहुत सारे, अरे कल कल केंद्र सरकार के पास तो इतना बल है कि वो एक नया tax भी लगा सकती है, ऐसा कोई ये नहीं है, उस पर कोई लिमिट नहीं है।
हम्म।
राज्यों पर लिमिट है कि माने जो वस्तुओं पर जो tax है बस वही है उनका, उनके पास, और कुछ नहीं है उनके पास, और कोई चारा नहीं है उनके पास। लेकिन केंद्र के पास तो कल पेट्रोल डीजल नहीं, आप देखिए अभी हाल ही में जो गोल्ड पे लगाए कस्टम ड्यूटी बढ़ा दिए, मैंने मैं क्या कहने का मतलब है कि वो सही गलत पे नहीं जा रहा हूं मैं, मैं ये कह रहा हूं कि केंद्र के पास बहुत इतना पावर है कि वो बहुत तरह से बने रेवेन्यू मोबिलाइज करने के पास उसके पास है शक्ति जो राज्यों के पास नहीं है। अब पेट्रोल के बारे में बात की, इसलिए मैं एक बात कहूंगा कि ये जो अगर इनपुट टैक्स क्रेडिट का जो GST का जो माने जो लॉजिक है,
हम्म। हम्म।
उससे तो पेट्रोल तो GST में शामिल होना ही चाहिए, क्योंकि वो पेट्रोल डीजल ये तो बेसिक इनपुट बनाना, बहुत सारे इंडस्ट्री में ये जाते हैं, बिना इस, इसके बिना तो आपका अर्थव्यवस्था तो चल नहीं सकती है।
ठीक।
लेकिन बात केवल पेट्रोल और डीजल से अलग से बात नहीं किया जा सकता है, क्योंकि स्थिति ऐसा है कि स्टेट के पास और कोई लीवर नहीं है tax बढ़ाने के लिए, तो उसको तो इसको अलग से डिस्कस नहीं किया जा सकता है। आप पूरे GST के बारे में अगर बात नहीं करेंगे और केवल पेट्रोल के पेट्रोल के बारे में GST का ये टेक्निकली जैसे आप डिस्कस करेंगे तो उसका सही ये नहीं निकलेगा। इसीलिए राज्य ने के पेट्रोल पे जो tax है उस पे जल्दी से देना नहीं चाहते हैं सेंटर को, GST के अंदर आ जाए इसको।
शुक्रिया इस पे गंभीर विषय पर इतने सरल तरीके से बात करने के लिए, और आपने बहुत महत्वपूर्ण बातें बताई कि इससे केंद्रीकरण की प्रवृत्ति बढ़ते जा रही है और छोटे व्यापारों को बहुत नुकसान पहुंच रहा है। शुक्रिया।
न्यूज़ क्लिक में, मुझे बुलाने के लिए शुक्रिया।
अगर आपको हमारे वीडियो ठीक लगते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, हमारे फेसबुक पेज, हमारे ट्विटर को लाइक कर सकते हैं और न्यूज़ क्लिक की वेबसाइट पर जाकर के हमारे खबरों को पढ़ सकते हैं। आप देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।